Hello guys, welcome to my channel mysterious tech G and T में। और गाइस जैसा कि आपको पता ही होगा, जो हमारा डिवाइस है redmi Note 5, उसमें हमें यार बहुत दिनों से, मतलब लगभग तीन महीनों से कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला है। और जो हमें लास्ट अपडेट देखने को मिला था उसका वर्जन था 10.0.4.0 और जो उसका सिक्योरिटी पैच था वो था वन नवंबर का, जैसा कि आप देख सकते हो। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो हमारा redmi Note 5 है उसमें हमें next update कब तक देखने को मिलेगा और यार उसकी release date क्या होने वाली है। साथ में जो next update आएगा उसमें यार हमें बहुत सारे new features देखने को मिल जाएंगे। तो मैं आपको बताऊंगा यार कौन कौन से new features हमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि यार next update बहुत ज़्यादा न्यू फीचर्स से भरा होने वाला है। साथ में उसमें कौन कौन से बग्स जो है वो फिक्स किए जाएंगे। तो यार ये पूरा वीडियो देखना, क्योंकि पूरा वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। आपके जो सारे डाउट्स है वो क्लियर हो जाएंगे इस अपडेट के बारे में। और गाइस अपडेट का वर्जन क्या होने वाला है मैं ये भी बताऊंगा। तो गाइस वीडियो अच्छी लगेगी तो गाइस वीडियो को लाइक तो कर ही देना, क्योंकि यार वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम ऐसी वीडियो रोजाना लाते रहते हैं। तो चलिए गाइस बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको इसका एक रीज़न बता देता हूँ कि पिछले तीन महीनों से हमें redmi Note 5 में कोई भी स्टेबल अपडेट देखने को क्यों नहीं मिल रहा। तो गाइस इसका सिंपल सा एक ही रीज़न है, जो MI है वो अपने न्यू फ़ोन पे फोकस कर रही है, जो न्यू फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं, और जो उनके पुराने फ़ोन है उन पे वो फोकस नहीं कर रही और पुराने फ़ोन्स को यार अपडेट भी प्रोवाइड नहीं कर रही है। और चलिए गाइस दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि नया अपडेट का वर्जन है वो क्या होने वाला है। तो गाइस न्यू अपडेट का जो वर्जन है वो यार होने वाला है 10.2.1.0 या तो 10.2.3.0। पर गाइस जैसा कि मेरा मानना है 10.2.3.0 होगा, क्योंकि यार 10.2.1.0 ये वाला अपडेट भी थोड़ा सा पुराना हो चुका है। तो गाइस मेरा मानना है कि 10.2.3.0 होगा, क्योंकि यार नोट 4 में भी यही अपडेट आया है। तो यार आपको 10.2.3.0 ही देखने को मिलेगा। तो गाइस चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि कौन कौन से बग्स जो है वो next update में फिक्स किए जाएंगे। तो गाइस ज़्यादा कोई बग फिक्स नहीं किए जाएंगे, बस यार बैटरी बैकअप में जिसको ही प्रॉब्लम आ रही है, जो कि यार बहुत बड़ा मेजर इशू है, वो यार फिक्स कर दिया जाएगा, क्योंकि 10.2 सीरीज़ का बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा रहने वाला है। जैसे कि यार इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है 10.2 सीरीज़ में battery backup Redmi Note 5 का काफ़ी यार अमेजिंग रहने वाला है। वैसे जब अपडेट आएगा तो मैं आपको बता ही दूंगा। तो ऐसे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन कौन से जो new features है वो redmi Note 5 में हमें 10.2 की सीरीज़ में देखने को मिल जाएंगे। तो वैसे मैं बता देता हूँ इसमें बहुत सारे new features मिलने वाले हैं और फिर पूरा न्यू फीचर से भरमार रहने वाला है वाला अपडेट। तो आपको वन बाय वन मैं सात आठ फीचर्स इसमें बता देता हूँ जो कि यार आपको मिलेंगे ही मिलेंगे।
तो गाइस जो सबसे पहला फीचर आपको देखने को मिलेगा वो है न्यू सिक्योरिटी पैच। तो यार आपको हर अपडेट के बाद न्यू सिक्योरिटी पैच तो देखने को मिल ही जाता है। तो अभी वन नवंबर का इसका सिक्योरिटी पैच है और अपडेट के बाद आपको वन जनवरी का सिक्योरिटी पैच तो देखने को मिल ही जाएगा। तो गाइस हम नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। तो बहुत छोटा फीचर था। तो नेक्स्ट फीचर ये है, जो ऑन स्क्रीन बटन होते हैं ये वाले, जो ये थ्री आपको दिख रहे हैं ऑन स्क्रीन बटन, ये यार बिल्कुल स्टॉक एंड्रॉइड की तरह हो जाएंगे। ये तो मेरा redmi Note 5 Pro है, पर गाइस redmi Note 5 में आपको ऐसे बटन्स देखने को नहीं मिलते, पर अपडेट के बाद आपके सेम टू सेम ऐसे ही ऑन स्क्रीन बटन्स हो जाएंगे स्टॉक एंड्रॉइड की तरह, जैसे कि आप इसमें अभी देख पा रहे हो। बिल्कुल यार सेम ऐसा ही हो जाएगा अपडेट के बाद। तो गाइस हम नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट फीचर ये है, जो बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर है वो बॉक्स के अंदर आने लगेगा। जैसे कि आप देख सकते हो अभी मेरा ये बॉक्स के अंदर आ रहा है क्योंकि redmi Note 5 Pro है, पर redmi Note 5 में आपका बैटरी परसेंटेज इंडिकेटर बाहर आता होगा, जैसे कि 16 यहाँ पे लिखा आता होगा, पर जैसे अपडेट हो जाएगा तो बॉक्स के अंदर आपका लिखा आने लगेगा। तो ऐसे कुछ बड़ा फीचर नहीं है, पर इससे आपका स्पेस ज़रूर बच जाता है। जो पूरा ऊपर का स्पेस होता है स्टेटस बार का, ये पूरा बच जाता है आपका, और क्योंकि यार ये इसके अंदर चला जाता है, तो ये भी थोड़ा सही फीचर है। और नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं। तो ऐप वर्ल्ड में आपको कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो आपको दिखाया तो आपको कौन कौन से चेंजेस मिलेंगे। अगर आप ऐप वर्ल्ड खोलोगे तो पहले आपको यूटिलिटीज़ का ऑप्शन नहीं मिलता होगा redmi Note 5 में, पर जैसे यार ये अपडेट हो जाएगा आपको यूटिलिटीज़ का भी ऑप्शन मिल जाएगा redmi Note 5 में, और भी कुछ थोड़े बहुत फीचर्स मिल जाएंगे ऐप वॉल्ट में, जो कि यार मैं अपडेट होने के बाद आपको बता ही दूंगा। तो गाइस हम नेक्स्ट फीचर की तरफ बात करते हैं कि नेक्स्ट फीचर कौन सा रहने वाला है। तो यार सिक्योरिटी ऐप में भी कुछ चेंजेस आएंगे। जो सिक्योरिटी ऐप है उसमें आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो कुछ चेंजेस मैं आपको बता देता हूँ क्या होने वाला है। तो अगर आप सिक्योरिटी ऐप खोलेंगे तो अभी आपको यार कुछ ज़्यादा ये नहीं दिख रहा होगा व्हाट्सएप क्लीनर और फेसबुक क्लीनर, पर जैसे ही आपका अपडेट हो जाएगा 10.2 की सीरीज़ में आपको व्हाट्सएप और फेसबुक क्लीनर दोनों अलग अलग देखने को मिल जाएगा। तो यार काफ़ी अच्छी बात रहने वाली है। पर गाइस अभी ये अपडेट के बाद ही आपको देखने को मिलेगा। अभी आपको redmi Note 5 Pro में, redmi Note 5 में आपको नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि अभी ये redmi Note 5 Pro में आ चुका है। तो यार अपडेट के बाद आपको ये चेंज भी देखने को मिल जाएगा। तो यार नेक्स्ट फीचर काफ़ी ज़्यादा शानदार रहने वाला है, जिसको यार बहुत लोगों को बहुत दिनों से उम्मीद थी कब आएगा, तो यार फाइनली ये आ ही जाएगा। हाइड ऐप का ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगा जब आपका अपडेट आएगा, तो आपका जो हाइड ऐप्स का ऑप्शन होता है वो आपको मिल जाएगा, जिसका यार बेसब्री से बहुत लोगों को इंतजार था। तो यार ये ऑप्शन आपको इस अपडेट के बाद 10.2 की सीरीज़ में देखने को मिल जाएगा। और यार कैसे यूज़ करना है मैं अपडेट के बाद आपको बता ही दूंगा, क्योंकि यार काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है और कैसे यूज़ करना है मैं आपको अपडेट के बाद बता दूंगा। तो गाइस अब नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं जो कि आने वाला है आप में। ये भी काफ़ी शानदार फीचर रहने वाला है, जो कि आप पोर्ट्रेट मोड आ जाएगा आपका रियर कैमरा में इस अपडेट के बाद, क्योंकि रेडमी नोट 4 में ही पोर्ट्रेट मोड आ चुका है रियर और फ्रंट में। अभी आपको redmi Note 5 में सिर्फ फ्रंट में पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन मिलता है, पर यार इस अपडेट के बाद आपको बैक में भी पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि यार काफ़ी अमेजिंग बात रहने वाली है कि आपको रियर कैमरा में पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाएगा।
तो गाइस ये तो होगा इस सारे जो न्यू फीचर्स, और भी यार बहुत सारे छोटे मोटे फीचर्स ऐड होंगे जो कि यार मैं अपडेट के फुल चेंज लॉग में आपको बता दूंगा। अभी तो अपडेट आया नहीं है पर बहुत जल्दी आने वाला है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं फाइनल मेन क्वेश्चन की, क्योंकि यार तीन महीने से कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिल रहा है, तो ये अपडेट हमें कब तक देखने को मिलेगा, ये सबका सवाल यही आ रहा है। मेरे बहुत दिनों से कमेंट आ रहे थे और ज़्यादातर लोग इस पर यार वीडियो नहीं बनाए, तो मैंने सोचा एक वीडियो बना ही देता हूँ। तो यार इस अपडेट की जो रिलीज डेट होने वाली है वो होने वाली है फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में। आपको फर्स्ट मार्च से लेके दस मार्च के बीच में अपडेट देखने को मिल ही जाएगा। और यार फरवरी में ही अपडेट मिलने वाला था, तो यार फरवरी में इसलिए डिले हो गया क्योंकि यार फरवरी में उनका न्यू ईयर सेलिब्रेशन होता है और सारे स्टाफ होते हैं छुट्टी पे, तो यार वो अपडेट नहीं दे पाए, उसलिए आपको मार्च में मिल जाएगा। क्योंकि यार लॉन्च इवेंट भी अभी Xiaomi के खत्म हो जाएंगे फरवरी में, तो आपको मार्च में वो अपडेट प्रोवाइड कर ही देंगे एक मार्च से लेकर दस मार्च के बीच में। तो यार एक काफ़ी अच्छी बात रहने वाली है कि कम से कम Xiaomi यार मार्च में तो कम से कम हमें अपडेट प्रोवाइड कर ही दे, और जैसे ही अपडेट आएगा सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, इसलिए सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। तो गाइस आज की इन्फॉर्मेशन यही तक ही थी और आशा करता हूँ कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती हो तो इस वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर कर देना, क्योंकि यार एक लाइक एक सब्सक्राइब मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। साथ में यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी अपडेट्स की वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाती है। तो थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए।